जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 8 का Ardhvarshik pariksha जो आप लोगों का 30 तारीख को होने जा रहा है उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल लेकर आए हैं। सभी सवाल अच्छे लेवल के हैं, सिलेक्टेड हैं, तो इसलिए आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, ठीक। और हाँ, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि भैया हमारे, हमारा नाम ले लिया कीजिए वीडियो में, तो वो हम सबका नाम लेंगे, लेकिन सबका नाम हम वीडियो के लास्ट में लेंगे, ठीक है। तो आप लोगों को करना क्या है, वीडियो के लास्ट में आप अपना नाम और अपने शहर का नाम कमेंट कर दीजिएगा, तो हम आपका नाम जो है नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर शामिल करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, हम लोग क्लास की तैया-, परीक्षा की तैयारी करते हैं। तो आज का हमारा यह पहला वीडियो है, तो वीडियो लगातार देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। साथ ही साथ हम, हमने जो है प्लेलिस्ट का लिंक जो है आपको दे देंगे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आपको वीडियो के लास्ट में भी उस पर क्लिक करके आप अपने क्लास के सभी वीडियोस को देख करके परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर पाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल, और मैं यकीन जानिए इस वीडियो को देखने के बाद आपको वीडियो को रटना नहीं पड़ेगा, आपको सवालों को रटना नहीं पड़ेगा, ठीक है, आपको याद हो जाएगा। Who is the author of story the navy friend. देखिए अब ये जो नेवी फ्रेंड जो स्टोरी है, इस कहानी का लेखक कौन है ये आपको बताना है, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं। अब इस कहानी का लेखक आपको बताना है कि कौन है। तो पहला ऑप्शन देखिए यहाँ पे लिखा गया है मुंशी प्रेमचंद होगा या फिर, अ, कौन है आपको बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मुंशी प्रेमचंद, ठीक है। The navy friend का क्या हो जाएगा, मुंशी प्रेमचंद, ठीक है। What is the name of the boy, ठीक है, लड़के का नाम क्या था ये आपको बताना है, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी, केशव। लड़के का नाम क्या था, तो केशव था, याद रखिएगा। What is the name of the girl, लड़की का नाम क्या था ये आपको बताना है, तो ये हो जाएगा श्यामा। क्या नाम था, श्यामा नाम था, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, where did the bird lay her eggs in the story the navy friend, ठीक है। क्या कहने का चाहता है कि कहानी में जो है, कहानी में, आ, द नेवी फ्रेंड्स, ठीक है, कहानी में जो भोले दोस्त जो था, भोले का दोस्त जो था, चिड़िया अपने अंडे कहाँ दिए थे, ठीक है। ये जो द नेवी फ्रेंड कहानी है, इसमें जो चिड़िया था वो अपने अंडे कहाँ पे दी थी ये आपको बतानी है, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा option B, above the cornice. Above the cornice कहाँ पे दिया था, एबव द कॉर्निक यानी कि कंगनी के ऊपर, ठीक है। चलिए, what was Keshav and Shyama breakfast, ठीक है, तो केशव और श्यामा ने ब्रेकफास्ट में क्या लिया था ये आपको बतानी है। राइट आंसर हो जाएगा मिल्क एंड जलेबी। क्या लिया था, मिल्क एंड जलेबी, ठीक है, इसको याद रखिएगा। How many eggs, how many eggs were there, वहाँ पर कितने अंडे थे ये आपको बतानी है। तो वहाँ पर जो अंडे थे वो 3 अंडे थे, ठीक है, याद रखिएगा। You, you will fall down we said these words to whom, ठीक है, क्या मतलब हो गया इसका, इसका मतलब हो गया तुम गिर जाओ ये शब्द किसने कहा था, ठीक है, तुम गिर जाओ ये शब्द किसने कहा था। Right answer Keshav to Shyama, Keshav to Shyama किसने कहा था, केशव टू श्यामा ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका what did children do to protect the egg. ठीक है, बच्चों ने अंडों की सुरक्षा के लिए क्या किया था? तो बच्चों ने अंडे की जो सुरक्षा के लिए क्या किया था? मैनेज द फूड, ठीक है, क्या किया? मैनेज द फूड, भोजन का प्रबंध किया। मैनेज द वाटर, जल का प्रबंध किया। मैनेज द रूफ, ठीक है, छत का प्रबंधन किया, यानी कि उपरोक्त में से सभी हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, M A scolded the kids because, ठीक है, माँ होगा, माँ, माँ ने बच्चे को क्यों डांटा? क्योंकि माँ ने बच्चों को डांटा क्योंकि, ठीक है, इसका मतलब हो गया माँ ने बच्चों को डांटा क्योंकि they did not sleep but roamed around in the afternoon. क्यों डांटा था? वे सोते नहीं थे बल्कि दोपहर में घूमते रहते थे, चारों तरफ वो क्या करते थे? घूमते रहते थे। यही आंसर हो जाएगा इसका। उसके बाद देखिए अगला सवाल है हमारा, Shyama brought the basket because, Shyama brought the basket because, ठीक है, क्या अर्थ हो गया? श्यामा टोकरी लेकर आई क्योंकि, क्यों? Keshav decide to use to protect the birds from the sun, क्यों? क्योंकि केशव ने पक्षियों को धूप से बचाने के लिए इसका उपाय करने का निर्णय लिया था। ठीक है, इसलिए वो बास्केट लेकर आई थी, यानी डलिया लेकर आई थी। ठीक है, आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और हाँ, बार बार कह रहे हैं आप लोगों से WhatsApp group जरूर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है और इस वीडियो के आ, इस नंबर पे भी संपर्क करके आप अपना ज्वाइन कर सकते हो, तो आप लोग जरूर ज्वाइन करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू.